हेलो स्टूडेंट्स, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको कक्षा छह का अध्याय पाँच की प्रश्नावली पाँच दशमलव आठ करवाऊँगी, जिसका पहला प्रश्न है, जाँच कीजिए कि निम्न में से कौन सी आकृति बहुभुज है। यदि इनमें से कोई बहुभुज नहीं है तो कारण बताइए। मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में समझाया था कि बहुभुज क्या होता है, जिसको हम इंग्लिश में पॉलीगन्स कहते हैं, जो हमारी एक क्लोज आकृति होती है, लेकिन वो हमारी रेखाखंड से बनी होनी चाहिए, तो वो हमारा एक बहुभुज होता है। जैसे ये हमारा रेखाखंड से तो बना हुआ है, लेकिन ये इसकी जो आकृति है वो बंद नहीं है, खुली हुई है, तो इसलिए नहीं, क्योंकि यह एक बंद आकृति नहीं है, तो ये हमारा बहुभुज नहीं है। ये हमारा रेखाखंड से बना हुआ है और ये बंद भी है, तो इसका आंसर है हाँ, ये एक बंद आकृति है, इसलिए ये बहुभुज है। अब ये भी हमारी बंद आकृति है, लेकिन ये रेखाखंड से नहीं बनी हुई, इसलिए इसका आंसर नहीं है। अब इसके अंदर ये दो रेखाएँ तो हैं, लेकिन नीचे यहाँ पे एक क्या आ जाता है, कर्व आ जाता है, इसलिए इसका आंसर भी नहीं है। ये बंद आकृति तो है पर रेखाखंड से सभी नहीं बनी हुई, इसलिए इसका आंसर भी नहीं है। उसके बाद प्रश्न दो है, प्रत्येक बहुभुज का नाम लिखिए। अब हमें इन सबके नाम बताने हैं। इसके साथ हमें प्रत्येक के दो उदाहरण बनाने हैं। जैसे कि पहला हमारा है ये। अब ये क्या हमारा एक चतुर्भुज, जिसको हम इंग्लिश में क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं, क्योंकि इसकी एक दो तीन चार, चार भुजाएँ हैं, इसलिए ये हमारा एक चतुर्भुज है। और चतुर्भुज की चार भुजाएँ होती हैं। आप इसके अंदर एक आयत और एक वर्ग बना सकते हैं इसके एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा फिगर है हमारा त्रिभुज। अब जो त्रिभुज है, हमें त्रिभुज के भी दो एग्जाम्पल नीचे दो उदाहरण बनाने हैं। आप एक त्रिभुज ऐसे बना लीजिए और एक त्रिभुज आप ऐसे समकोण वाला बना लीजिए, ठीक है। तो ये आपके दो उदाहरण हो गए त्रिभुज के भी। उसके बाद तीसरा जो है हमारा ये है पंचभुज, जिसकी हमारी पाँच भुजाएँ हैं जिसके अंदर हमारी, तो ये हमारा हो गया पंचभुज। आप पंचभुज वाले कोई भी दो फिगर बना सकते हैं। एक ऐसे हमारा ये हो गया एक दो भुजा, और तीसरी चौथी, और ये हमारी पांचवी भुजा। एक पंचभुज हमारा ये बन जाएगा। एक आप और बना सकते हो ऐसे करके, इसको थोड़ा सा आपने बड़ा बना देना है और नीचे आके आपने इसको ऐसे, मतलब पाँच भुजाएँ बननी चाहिए, आप कैसे भी बनाओ, ठीक है। ये भी हमारा पंचभुज हो जाएगा। उसके बाद हमारा आ जाएगा अष्टभुज, इसकी आठ भुजाएँ हैं, ठीक है। अब आपने कोई दो उदाहरण बना लेने हैं जिसके अंदर आठ भुजाएँ हों, ऐसी जैसे हमने ये बनाए हैं। प्रश्न तीन देखते हैं, इनमें से प्रत्येक को दो उदाहरण बनाइए। एक समपृष्ठभुज रेगुलर हेक्सागन, जिसमें छह भुजाएँ होती हैं, का एक रफ चित्र खींचिए। उसके किन्हीं तीन शीर्षों को जोड़कर एक त्रिभुज बनाइए। पहचानिए आपने किस प्रकार का त्रिभुज खींच लिया है।
तो इसके लिए हमें क्या करना है, पहले हमें छह भुजाओं वाला एक समअष्टभुज बनाना है। जैसे कि मैंने छह भुजाओं वाला बनाया है। उसके बाद हमें इसके अंदर क्या करना था, इसके अंदर हमें किन्हीं तीन शीर्षों को जोड़कर एक त्रिभुज बनाना है। तो हमने इसके अंदर एक शीर्ष ये, एक शीर्ष ये और एक ये, इन तीनों को हमने जोड़कर हमने इसके अंदर एक क्या बना दिया, त्रिभुज बना दिया। ठीक है, अब त्रिभुज बन गया। उसके बाद पहचाने कि आपने किस प्रकार का त्रिभुज खींच लिया है। अब आपको पहचानना है कैसा त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज है। माना A B C D E F एक समअष्टभुज रफ चित्र है। इसके अंदर ए सी और ए डी को मिलाओ, हमने ए सी और ए डी को मिलाया, एक त्रिभुज बन गया ए सी डी। ठीक है, ये एक त्रिभुज प्राप्त होता है जिसके अंदर कोण ए सी डी नब्बे डिग्री का, यानी कि जो ये कोण है हमारा, ये हमारा नब्बे डिग्री का, यानी कि हमारा जो त्रिभुज बना है वो इस तरीके का त्रिभुज बना है हमारा ऐसे इसके अंदर। ठीक है, ये जो है हमारा सी है और ये नब्बे डिग्री का है जो हमें यहाँ दिख रहा है। तो जो कोण, जो भी अल्फाबेट बीच में लिखा होता है हम उसी कोण को जो है बता रहे होते हैं कि यहाँ पे जो सी है वो हमारा नब्बे डिग्री का है, क्योंकि सी बीच में है तो यहाँ पे सी की बात हो रही है कि सी जो है वो नब्बे डिग्री का है और कोण ए सी डी नाइन्टी डिग्री का कोण है, अतः ए सी डी समकोण त्रिभुज है। ठीक है, उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न चार। इसका जो है एक सम अष्टभुज, यानी कि अब हमें बनाना है ऑक्टागन जिसकी आठ भुजाएं हैं। एक रफ चित्र खींचिए, यदि आप चाहें तो वर्गीकृत कागज स्क्वायर पेपर का प्रयोग कर सकते हैं। इस अष्टभुज में तीन ठीक चार, चार शीर्षों को जोड़कर एक आयत खींचिए। जैसे पहले हमने हेक्सागन में तीन शीर्ष जोड़े थे, अब इसके अंदर हमें चार शीर्ष जोड़ के एक आयत बनाना है। ठीक है, पहले हमें एक ऑक्टागन बनाना है अष्टभुज, जैसे हमने ये बना लिया। अब हमें इसके अंदर एक क्या बनाना है, आयत। कितने शीर्षों को जोड़ना है, चार शीर्षों को हमने इसमें जोड़ना है। जैसे पहले हम यहां से जी से लेके ई तक एक शीर्ष को जोड़ लेंगे, फिर ई से लेके सी तक एक शीर्ष को जोड़ लेंगे, फिर ई से ए तक एक शीर्ष को जोड़ लेंगे, आपने स्केल से करना है, फिर इसको इससे। हमने ये चार शीर्ष जोड़ दिए तो हमारा एक आयत बन गया। माना A B C D E F G एक सम अष्टभुज है, A C, A C, C E, E G और जी ए को जोड़ने पर एक आयत क्या मिलता है हमें, ए सी ई जी, ये हमें प्राप्त होता है। ठीक है, उसके बाद प्रश्न पांच देखते हैं। किसी बहुभुज का विकर्ण करके, कोई हमें एक इसके अंदर एक पॉलीगन बहुभुज बनाना है, उसका विकर्ण करके उसके विकर्ण उसके किन्हीं दो शीर्षों यानी कि आसन शीर्षों को जोड़कर जोड़ने से प्राप्त होता है। यह इसकी भुजाएं नहीं होती। एक पंचभुज का एक रफ चित्र खींचिए और उसके विकर्ण खींचिए, यानी कि अब हमें ऐसा चित्र बनाना है जिसमें हमारी पांच भुजाएं हैं और उसके अंदर जितने भी शीर्ष हैं हमें उन सबको आपस में जितने भी हमारे विकर्ण हमें उसके अंदर दो शीर्षों, देखो किसी बहुभुज का विकर्ण उसके किन्हीं दो शीर्षों को जोड़ने से प्राप्त होता है। यानी कि विकर्ण कैसे बनता है, कोई भी दो शीर्ष को जोड़ो तो विकर्ण बन जाता है, ठीक है। यह इसकी भुजाएं नहीं होती, विकर्ण उसकी भुजाएं नहीं होती। तो इसके लिए पहले हमने क्या करना है, एक ऐसा जो है पांच भुजाओं वाला पंचभुज बना लेना है। उसके बाद जो इसके विकर्ण हमें इसके अंदर बनाने हैं, जैसे पहले हम ए से डी दो शीर्षों को जोड़ेंगे, फिर डी से आप बी, ये भी दो शीर्षों को जोड़ दिया आपने। उसके बाद ई से सी, ये भी हमने दो शीर्षों को जोड़ दिया। अब उसके बाद सी से ए, ये भी हमारे दो शीर्ष जुड़ गए। इससे क्या हो रहा है, ये हमारा विकर्ण बन रहा है। ऐसे ही ई से बी, ये भी हमारा एक विकर्ण बन गया। तो हमने क्या करा, दो शीर्षों को जोड़कर हमने इसके अंदर क्या बनाए, विकर्ण बनाए। माना A B C D E पंचभुज की एक रफ आकृति है, इसके विकर्ण खींचने के लिए ए सी ए डी, जिस जिसको आपने जोड़ा उन सबका नाम यहाँ पे लिख दो। अतः जो विकर्ण का नाम अब आ गया A C A D B D, इसके विकर्ण है। हमें इस पंचभुज के अंदर सिर्फ विकर्ण बनाने थे, ठीक है। तो इसके विकर्ण बन गए। तो यहाँ पे हमारी जो प्रश्नावली है पांच दशमलव आठ पूरी कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.